Hello everyone, good morning and जय हिंद। मैं विवेक आप सभी का स्वागत करता हूं Exampur defence warrior YouTube channel पे। कैसे आप सब लोग? बढ़िया। तो आप लोगों से बोला था कि ऑनलाइन मॉक टेस्ट आपको प्रोवाइड कराया जाएगा, आपको फील होगा कि एयरफोर्स का एग्जाम कैसा होता है ना, तो उसी चीज को इंप्रूवमेंट तरीके से मतलब आप और बेहतर कर पाओगे अपने आप को। जो भी आपका नॉलेज है, आपका क्या स्कोर रहता है, कितने मिनट में आप कितने क्वेश्चन सॉल्व कर पाते हो, मतलब बहुत सारी चीजें, <coughs> निगेटिव मार्किंग कैसे आपको डैमेज करती है, आप उससे कैसे बच सकते हो, हर एक चीज को वहां पे पैमाने पे एक नापा जाएगा। और यहाँ पे चार से पांच मॉक टेस्ट आपको मिलेगा। तो इससे क्या होगा ना कि आप जब चार से पांच मॉक टेस्ट सब कुछ दोगे और आपको फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, आप टेंशन मत लीजिएगा। इसका जो भी आप चार से पांच मॉक टेस्ट दोगे बेटा, इसमें क्या रहेगा आप लोगों को कि इसका जो एवरेज नंबर आएगा उसको जोड़ लोगे, वही एग्जैक्ट आपको वहां पे देखने को मिलेगा। ठीक है, लेवल अप डाउन के हिसाब से चार पांच मॉक टेस्ट मिलेगा, वो उसके अंदर सब कुछ मैनेज हो जाएगा। ओके, चलिए बात करते हैं सीधे सीधे। तो ये जो मॉक टेस्ट होने वाला है बिल्कुल कंप्यूटर बेस्ड होने वाला है, जैसा कि आप एयरफोर्स में जाके दोगे। ओके, जो अंतर मिलेगा एयरफोर्स से रिलेटेड मैं वो भी बता दूंगा आप सभी को। साथ ही साथ मोबाइल में भी आप इसको दे सकते हो ना, एग्जामपुर ऑफिशियल ऐप खोलोगे तो वहां पे भी आप इसके इसको मॉक टेस्ट को दे सकते हो। ठीक है, दूसरी चीज, अगर आप रियल में फील लेना चाहते हो एयरफोर्स के एग्जाम को पहले, एग्जाम से पहले फील करके उसके प्रेशर को फील करना चाह रहे हो, उसको आप हैंडल करने की कोशिश करना चाहते हो कि हम प्रेशर को झेल जाए बस काम हो जाएगा, तो आप सभी लोग साइबर कैफे पे चले जाना, एक घंटे का वहां पे जो भी पैसे रहेंगे उसको दे के आप कर लेना, या अगर आपके दोस्त के पास आपके पास लैपटॉप है तो आप लैपटॉप से कर सकते हो। आइए सीधे मुद्दे की बात पे आते हैं। तो यहाँ पे यहाँ पे जब आप जाओगे वेबसाइट पे सीधे, ठीक है, क्रोम पे जाना, जहां पे भी आप जो जो, जो भी आप यूज करते हो होम पेज, उसमें आप सर्च करना एग्जामपुर। क्या सर्च करोगे? एग्जामपुर। जैसे एग्जामपुर लिख के सर्च करोगे कुछ इस तरीके से आपको पूरा पूरा का पूरा गूगल दिख जाएगा। अब इस एग्जामपुर को सिलेक्ट करेंगे, वेबसाइट पे यहाँ पहुंच जाएंगे। यहाँ पे आपको ढेर सारा चीजें दिख रहा होगा। अब यहाँ पे यहाँ पे लाइव टेस्ट एक फ्लैश कर रहा होगा, ठीक है, लाइव टेस्ट क्या चला, फ्लैश चला, देखेंगे आप सभी लोग यहाँ पे चल रहा है। इसके बगल में है आपके पास टेस्ट सीरीज। क्या है? टेस्ट सीरीज है। आप इस टेस्ट सीरीज में चले जाना। कहां चले जाना? इस टेस्ट सीरीज में चले जाना। टेस्ट सीरीज में जैसे जाओगे यहाँ पे नीचे यहाँ पे ढेर सारी कैटेगरी आपको देखने को मिलेगी, SSC, railway, state, teaching, banking, और बैंकिंग के नीचे ही आपको डिफेंस होगा। तो डिफेंस जैसे सेलेक्ट करोगे यहाँ पे आपके पास ढेर सारा चीज आ जाएगा, F CAT, NDA, CDS, CAPF, AC, BSF exam, air force Agniveer Vayu. तो यही हमें चाहिए, एयरफोर्स अग्निवीर वायु पे आप सेलेक्ट कर लोगे कि भैया हम आ गए यहाँ पे। अब यहाँ पे एक्स ग्रुप, वाई ग्रुप, आप जो भी टेस्ट देना चाहते हो उस हिसाब से आप सभी लोग इसको सेलेक्ट कर लीजिए और पहले मॉक टेस्ट से आप देना स्टार्ट कर देना। ठीक है, पहले मॉक टेस्ट से आप देना स्टार्ट कर दोगे। आप सभी को यहाँ पे आ, मैं एक तरीके से ओपन करके दिखाता हूं। जैसे कि आप टेस्ट ओपन करोगे तो प्रॉपर तरीके से जैसे वहां पर होता वैसे ही होगा, और कुछ इस तरीके से आपका मैथ का सेक्शन आपको दिखेगा, फिर इंग्लिश का, आपको पहले मैथ दिखेगा, फिर फिजिक्स, फिर इंग्लिश, तीन सेक्शन देखने को मिलेंगे और ऐसे ही आपके एग्जाम में भी आएगा। ओके, और जैसे जैसे आप इसको क्वेश्चन को सॉल्व करोगे आप समझोगे। बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनका आंसर क्या होगा, पूरा सबमिट करेंगे आंसर जीरो आएगा। क्यों? क्योंकि वो बहुत सारी गलतियां इसमें करेंगे, जैसे सबमिट नहीं करेंगे या फिर टिक लगाने के बाद सेव एंड नेक्स्ट नहीं करेंगे, ये नहीं करेंगे। जब आप ये नहीं करोगे तो आपका आंसर सेव नहीं होता ना। तो बहुत सारी जो गलतियां ना आप खुद ही से सीखो, मेरे बताने से आप एग्जाम में भूल जाओगे, नहीं काम आएगा। जब आप इसमें गलती करोगे, सीखोगे, तब आपको समझ में आएगा अच्छा ये मामला है। और ये चीजें आपको एग्जाम में बहुत टाइम बचाएंगे और आपके प्रेशर को कम करेंगी। यार कहीं हमसे मतलब सबमिट होने में गड़बड़ी ना हो, हम जो टिक लगा रहे हो आंसर सही जा रहा है कि नहीं जा रहा है ना, तो ये सारी चीजें आपके मन में। बहुत सारे बच्चे सोचते हैं कि ऑनलाइन में एग्जाम में जो एक बार टिक लगा दिए दोबारा नहीं हटता। बिल्कुल हटता, आप जब चाहो तब हटा सकते हो, फाइनल सबमिशन के पहले तक। यहाँ पे सबमिट है, ये फाइनल है। अगर आप यहाँ पे कर दिए तो आपका सबमिट हो जाएगा, फिर आप इसके पीछे नहीं जा सकते, इस चीज को ध्यान रखिएगा। ओके, तो इसके पहले आप जो भी चेंज करना चाहते हो कर लो। अब इस टेस्ट में और एयरफोर्स के टेस्ट में सिर्फ एक डिफरेंस देखने को मिलेगा, मैं उसको रिलेट कर देता हूं। सबसे पहला और आखिरी डिफरेंस है सेक्शन वाइज। जैसे मैथ के क्वेश्चन जब आप करने जाओगे तो एक क्वेश्चन से स्टार्ट होगा और 25 तक जाएगा। यहां पे जो टाइम आपका चल रहा है, जो टाइम लिमिट है बेटा, ये क्या पूरे कंप्लीट सेक्शन का यानी कंप्लीट पेपर का है। और जो वहां पे आप पेपर दोगे वो मैथ, इसका मैथ का अलग चलेगा, फिजिक्स का अलग चलेगा, इंग्लिश का अलग। तो जो टाइमिंग चलेगा ना वो ध्यान रखेंगे, मैथ का यहाँ पे टाइमिंग जो चलेगा वो आपका सिर्फ और सिर्फ 20 मिनट ही होता है। ओके, आप जब इंग्लिश पे जाओगे, फिजिक्स पे जाओगे, 20 मिनट, इंग्लिश पे 20 मिनट, बस यही इशू आएगा। दूसरा चीज, यहाँ पे जो नंबर ऑफ क्वेश्चन है, यहाँ पे देखोगे आप तो टोटल 100 क्वेश्चन एक साथ दिखेगा सेक्शन, और जब वहां पे बैठोगे तो वही 25 25 और 20 दिखता है, तो वो आपका नॉर्मल चीज है, उसमें कोई आप कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। तो एक ही चेंज है बस यहाँ के, आपका टाइम मैनेजमेंट यहाँ पे थोड़ा सा आपको और मैनेज करना पड़ेगा, यानी कोशिश करना पड़ेगा 20 मिनट के अंदर ये पूरा सॉल्व करें। यहाँ पे देखते रहना आप, जैसे 40 मिनट हो जाएगा मैथ को बंद कर देना, जितना हुआ उतना, ठीक है, जितना हुआ उतना, फिर फिजिक्स पे जाना, फिर 20 मिनट जैसे हो गया फिर बंद कर देना, फिर इंग्लिश पे जाना। ये आप करना कोशिश करने का ऐसे ही। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि मैथ में क्वेश्चन को छोड़ने का भी कोशिश करना, जो क्वेश्चन टाइम टेकिंग लगे आपको वो मत करना, ठीक है। आप सभी लोग इसके टेस्ट को देना और मुझे बताना कितना स्कोर है, हालांकि मैं तो यहां से स्कोर निकाल ही लूंगा। तो आप सभी के लिए ये थोड़ा सा मेरे हिसाब से रैंक बूस्टिंग का काम करेगा। अगर आप लोगों को लगे कि नहीं हाँ सर बढ़िया आपने तरीका निकाला है, मतलब exampur Defence Warrior इतना तो आपके लिए कर ही रहा है कि आप सभी का सिलेक्शन सुनिश्चित हो जाए। मतलब जो बच्चे साल भर से मेहनत कर रहे हैं, परेशान है, मतलब जॉब लेना चाह रहे हैं, ये कह दीजिए डेडिकेशन है फौज में जाने का, उसके लिए जितना रास्ता एग्जामपुर की तरफ से बन सकता हम लोग कोशिश कर रहे हैं बनाने का। मतलब हर स्थिति में कितना भी उतार चढ़ाव हो, लेकिन आप लोगों के लिए कहीं भी एक परसेंट मेहनत की कमी, आपके पढ़ाने के लिए एक दिन भी एक सेकंड भी क्लास में कमी हो, कंटेंट में कमी हो, जज्बे के अंदर कमी हो, ऐसा कतई नहीं है। हर परिस्थिति के ऊपर उठ के हम लोग बच्चों के लिए कुछ न कुछ हमेशा करते आ रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे, इस बात का दावा है। फिलहाल के लिए हम लोग इतना बोलेंगे कि आप सभी लोग वापस से बता देता, एग्जामपुर ऑफिशियल ऐप पे भी इसका टेस्ट दे सकते हो। वेबसाइट पे कैसे दोगे, एग्जामपुर सर्च करना, फिर नीचे जाओगे एग्जामपुर वेबसाइट खुल जाएगा, टेस्ट सीरीज में जाओगे आपको डिफेंस वाली कैटेगरी में ही मिल जाएगा। ओके, अब आप लोग मोबाइल में ये चीज कर सकते हो। मोबाइल में अगर एग्जामपुर ऑफिशियल ऐप नहीं डाउनलोड है तो अभी कर लीजिएगा, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद वहां पे आपको टेस्ट सीरीज का ऑप्शन अपने आप दिख जाएगा और उस टेस्ट सीरीज में जाके आप एयरफोर्स का टेस्ट दे सकते हो। बट मैं आपको मोबाइल रिकमेंड नहीं करूंगा, पहले से बता दूं। प्लीज आप सभी लोग थोड़े से पैसे खर्च होंगे या किसी दोस्त पड़ोसी से लैपटॉप का जुगाड़ कर लीजिए, मिल जाता गांव में भी। तो आप ना टेस्ट दे के देखिए एक बार ना, मोबाइल का टेस्ट थोड़ा अलग फीलिंग होता है, उसका अलग। और एक चीज आप क्या करना, सिर्फ एक से दो पेपर का शीट ही लेके बैठना ना टेस्ट देते वक्त, कोशिश करना उसी में सॉल्व करो, क्योंकि वहां भी बहुत ज्यादा पेपर नहीं मिलता आपको, एक ही दो मिलेगा, ठीक है। और पूरा जब एक घंटा बैठ रहे हो, एक घंटा प्रॉपर बैठो, उसके पहले बीच में कहीं नहीं हिलना है, पानी वगैरह जो रखना है साथ में रख लो, ठीक है। तो थोड़ा सा आप इसको सीरियस होके करना और दो तीन मॉक टेस्ट दोगे आपको एहसास हो जाएगा कि हमें एग्जाम में कैसे करना है। तो उम्मीद करता हूं आपके लिए एक अच्छा इनिशिएटिव है, अगर आपको बढ़िया लगा हो। और सबके लिए, चाहे यूट्यूब पे बैच लिए थे, एप्लीकेशन पे या नहीं लिए थे, एप्लीकेशन वालों के लिए थोड़ा सा और एक्स्ट्रा ऑफ, मतलब एक्स्ट्रा मॉक टेस्ट मिल जाता है, यूट्यूब वालों के लिए दो तीन आपको फ्री मिल जाएगा। ओके, मिलते हैं आप सभी लोग, अपना ख्याल रखेंगे, अपने घर वालों का ख्याल रखेंगे, हंसते रहेंगे, मुस्कुराते रहेंगे। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।